हाय एवरीवन, सो आप सबके डिमांड पे मैं लेकर आ गई हूँ huge ready to wear saree का कलेक्शन एंड I hope आपको बहुत पसंद आएगा because Insta पे मैंने शॉर्ट्स डाले थे ना, सॉरी रील्स डाले थे ना, तो बहुत सारे लोगों ने पसंद किया एंड बहुत सारे लोगों ने ऑर्डर किया एंड रिसेंटली कुछ कुछ आउट ऑफ स्टॉक भी हैं। Uh, वैसे तो स्टॉक में आते जा रही हैं, तो आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी एंड ऑल्सो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो सबसे पहले ये येलो वाली साड़ी बहुत सारे लोगों ने पसंद की, पर्सनली मेरी भी फेवरेट है। इसको तो मैंने दिवाली में भी पहना हुआ था। इसका ब्लाउज सुपर्ब, मतलब बहुत प्यारा है। पूरे में हैवी मिरर्स का काम है एंड पूरे में आपको जरी का काम मिल जाएगा। और ये ब्लाउज़ ना आप बहुत सारी साड़ियों के साथ मिक्स एंड मैच करके पहन सकते हो। साड़ी तो ऐसे इसकी बहुत अच्छी है, लाइक्रा फैब्रिक है, पूरा रेडी टू वेयर आपको जो है पल्लू मिल जाएगा और पूरा रेडी टू वेयर आपको जो है कमर की प्लेट्स मिल जाएगी, बेल्ट मिल जाएंगे, बहुत खूबसूरत। ये वाली जो साड़ी है ना, जो ब्लैक कलर वाली, ये आपको Meesho पे मिल जाएगी, बट फिलहाल के लिए Meesho पे I think काफ़ी टाइम से आउट ऑफ स्टॉक है, बट इसका लिंक मैं आपको जो है दे दूंगी। अमेजोन पे ये साड़ी सेम अवेलेबल है, black red and maroon colour में, तो उनका लिंक दे दूंगी, तो आप अमेजोन से चेकआउट कर सकते हो। मुझे नहीं लगता Meesho पे अब ये रीस्टॉक होगी, I don't know क्यों, बहुत टाइम से मैं देख रही हूँ सब लोग इसका लिंक मांग रहे थे, बट ये स्टॉक में नहीं आ रही है। नेक्स्ट अगेन मैंने ये येलो कलर ही पिक कर लिया, I don't know why, मुझे है ना पिंक और येलो, येलो से एक अलग ही अलग ही ऑब्जेक्शन हो गया, मतलब बार बार मैं पिंक और येलो ही खरीद लेती हूँ। सो ये भी आप हल्दी फंक्शन के लिए यूज़ सक, यूज़ कर सकते हो। जैसा कि आप देख पा रहे हो, ये वाला ब्लाउज़ जो मैंने अभी रेडी टू वेयर साड़ी के साथ जो आया उसी के साथ स्टाइल किया है, तो आप ये भी चेकआउट कर सकते हो। नेक्स्ट ये वाइट कलर की साड़ी भी काफ़ी सुंदर लग रही है, इसमें भी ना पूरा सिक्वेंस का काम है एंड काफ़ी अच्छी लग रही थी। इसको भी मैंने जो है रेडी टू वियर आगे आपको देखने को मिलेगी उस साड़ी के ब्लाउज़ के साथ स्टाइल किया है। फिलहाल इसके साथ आपको जो है ये वाइट कलर का साटिन कलर का जो है कपड़ा मिल जाएगा, साटिन फैब्रिक का कपड़ा मिल जाएगा, जिसमें इस तरीके से फ्रेंच वाली लेस लगी हुई है। नेक्स्ट ये ब्लैक वाली साड़ी देख लो, जॉर्जेट फैब्रिक में है। इसमें ना काफ़ी चौड़ा बॉर्डर जो है ना ऊपर साइड में दिया गया है, जब आप पल्लू लोगे ना तो ये डिफरेंट लुक देता है, तो ये भी काफ़ी सुंदर है। इसका जो ब्लाउज़ है वो भी बॉर्डर के साथ आपको सिंपल ही मिलेगा। नेक्स्ट ये वाली जो साड़ी देख रहे हो ये भी रेडी टू वेयर साड़ी है, जो कि काफ़ी सुंदर सी है और ब्लाउज़ आपको पूरा सिला सिलाया मिल जाएगा। पूरे में आपको जो है सिक्वेंस का काम मिल रहा है एंड ये ऑर्गेंजा साड़ी है, ये पैक होके आई थी ना तो पूरा सिकुड़ सी गई है, रिंकल्स आ गए हैं, तो मैंने विदाउट प्रेस किए ही इसको पहन लिया है, बट आप इसको अच्छे से आयनिंग करके पहनोगे ना काफ़ी खूबसूरत लगने वाली है। इसमें भी रेडी टू वेयर आपको ब्लाउज मिलेगा। ओवरऑल ये साड़ी का लुक भी काफ़ी अच्छा आ रहा है, बट इसको आपको थोड़ा सा आयनिंग करने की ज़रूरत है, तब ये और भी परफेक्ट लगने वाली है। किसी भी wedding function में आप स्टाइल कर सकते हो। नेक्स्ट अगेन मैंने ब्लैक कलर की साड़ी पिक कर ली है, ये भी मैंने रेडी टू वेयर जान के ही ऑर्डर प्लेस किया था, बट ये रेडी टू वेयर नहीं है। बट गाइज ये साड़ी का लुक इतना अमेजिंग है ना, इसके ब्लाउज़ के साथ आप इसको पहनोगे ना बहुत खूबसूरत लगने वाली, मतलब स्पेशली लड़कियों का फेवरेट ब्लैक कलर होता है वुमेंस का, तो ये वाला चेकआउट कर सकते हैं। इसका जो ब्लाउज़ है ना, इसका ब्लाउज़ देखो कितना हैवी ब्लाउज़ है। जब आप बनवाओगे ना तो ये ब्लैक वाला ब्लाउज़ आपके बहुत सारे कलर के आउटफिट्स के साथ चला जाएगा। इस साड़ी के साथ तो आप पहनोगे ही, बट अदर साड़ीज़ के साथ भी इस ब्लाउज़ को स्टाइल कर सकते हो, इतना हैवी लुक देने वाला है। इसके साथ आपको जो है ये जो है कट दाना स्टाइल की मोतियों की जो है लटकन टाइप की लेस मिल जाएगी, जिससे आप इजीली ब्लाउज़ में अटैच करवा के ब्लाउज़ को डिफरेंट लुक दे सकते हो, जैसा कि मॉडल ने पहना हुआ है। नेक्स्ट मैंने आगे एक साड़ी के साथ ये ब्लाउज़ पहना था ना, यही वाला ब्लाउज़ है। ब्लाउज़ बहुत प्यारा है, पूरे में हैवी हैंडवर्क का काम किया गया है। अगेन साड़ी के साथ आया हुआ है। ये साड़ी भी आपको full ready to wear, full आपको जो है रेडी टू वियर पल्लू के साथ मिल जाएगी। क्वालिटी सुपर्ब थी, मतलब बहुत अच्छी है, बहुत सॉफ्ट है। विद बेल्ट के साथ मिलेगी, आप चाहो तो लगा सकते हो इसके साथ। मुझे तो ये sari seriously ten on ten लगी, मतलब बहुत हैवी लुक देती है पहनने के बाद। Next again ready to wear saree जो कि आप देख पा रहे हो विद ब्लाउज के साथ आपको मिली। मतलब मुझे ये सिस्टम बहुत अच्छा लगा Myntra का कि वहाँ पे साइज़ सेलेक्ट करो और आपके साइज़ के ब्लाउज के साथ आपको रेडी टू वियर साड़ी मिल रही है। इससे अच्छा और क्या ही है। अब आप ब्लाउज सिलवाने जाओगे और उसका खर्चा अलग से, साड़ी रेडी करोगे उसका खर्चा अलग से, मतलब मुझे तो ये बहुत सही लगती है। मतलब वन मिनट में इन साड़ीज़ को पहन लो। अच्छा नेक्स्ट ये जो साड़ी देख रहे हो ना, ये रेडी टू वियर नहीं है, बट मुझे लगा था ये रेडी टू वियर ही आएगी, बट कोई बात नहीं, आ गई है तो मैंने आपको यहाँ पे शो कर दिया है। वैसे काफ़ी अच्छी लग रही है, पूरी में आपको जो है जरी सीक्वेंस का काम मिलेगा। इसका ब्लाउज बहुत प्यारा लग रहा था, मुझे लगा रेडी टू वियर ब्लाउज आएगा, बट ये पूरा इस तरीके से डिज़ाइन आया है। अब बस आपको टेलर को देके सिलवाना पड़ेगा इस तरीके से। तो ओवरऑल ये साड़ी भी काफ़ी सुंदर है। नेक्स्ट ये वाली साड़ी भी मुझे लगा था कि रेडी टू वियर आएगी, बट ये भी नॉर्मल वाली साड़ी है। हाँ, लहरिया टाइप में है एंड पूरा रफल टाइप में इसमें जो है इस तरीके से डिज़ाइन आपको मिल जाएगा। जॉर्जेट फैब्रिक की है। तो ओवरऑल ये साड़ी भी काफ़ी अच्छी, बट इस धोखे में मैंने मंगा लिया कि ये रेडी टू वियर है। नेक्स्ट मैंने दो तीन ब्लाउज़ मंगाए हुए हैं, तो वो भी इस जो है हॉल में आपके साथ शेयर कर दे रही हूँ। I hope कि आपको पसंद आएंगे। अभी आगे ब्लैक कलर की साड़ी के साथ मैंने ये वाला ब्लाउज़ पहना भी था, ये भी Myntra का है। एंड ये वाला ब्लाउज़ जो पिंक देख रहे हो ये भी Myntra का ही है। ओवरऑल सारे के सारे मैंने आपको दिखा दिए हैं, इनमें से जो भी आपको पसंद आ रहा है उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो जल्दी से चेकआउट कर लेना। ये वाली जो साड़ी है ना, इसको बड़े मैंने अरमानों से मंगाया था, बट इतनी खास नहीं लगी इसलिए मैंने पहना नहीं। ये जैकेट के साथ आई हुई है और रेडी टू वियर ब्लाउज मिलेगा और रेडी टू वियर साड़ी मिलेगी, बट मुझे इतनी अच्छी लगी इसलिए मैंने नहीं पहना था। और मैंने जो पूरे हॉल में ये पर्पल वाली साड़ी पहनी ना, उसमें बहुत सारे कलर है यार। इस साड़ी को तो बहुत सारे लोगों ने इंस्टा पे परचेस किया है जो मैंने पहनी हुई है, तो आप वो भी चेकआउट कर सकते हो। पूरे में डायमंड सिरोस्की का काम है एंड बहुत खूबसूरत साड़ी, पल्लू भी रेडी रेडी टू वेयर मिलेगा। सभी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, जल्दी से चेक कर लेना और सब्सक्राइब कर लो। इसी तरीके के और इंटरेस्टिंग वीडियोज आने वाले हैं। Bye bye.